नमस्ते एवरीवन, मेरे साथ बोलिए गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। बप्पा आज आ गए हैं और आज से खूब धूम रहेगी चारों तरफ, तो हम इंजॉय करेंगे और काम कम करेंगे। इसलिए मैं आज आपके लिए लाई हूँ इंस्टेंट मोदक की ऐसी रेसिपी जो कि बनके भी जल्दी तैयार होगी और बनाना भी आसान है। बिना आग जलाए हम मोदक बनाएंगे दो फ्लेवर्स में। इसके लिए मैंने एक कप लिया है काजू और काजू को हमें करना है ग्राइंड। ग्राइंड करते वक्त इस बात का ध्यान रखिएगा कि एक साथ इसे मत पीसिएगा, नहीं तो इसका ऑयल रिलीज़ होने लगेगा। इसको थोड़ा ना रुक रुक के चलाइएगा, जिससे ये महीन भी होगा और ऑयल भी रिलीज़ नहीं होगा। क्योंकि काजू और मूंगफली को अगर आपने लगातार पीसा तो पीनट बटर और काजू का बटर बन जाएगा। काजू का देखिए मैंने महीन पाउडर बना लिया है। हमारे यहाँ जब गणपति रखे जाते हैं ना तो मैं रोज़ मोदक बनाती हूँ और बाज़ार वाला तो मैं बिल्कुल नहीं लाती, उनको इम्प्रेस जो करना है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ चीनी, मैं ढाई चम्मच डाल रही हूँ, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लेना। इसके बाद केसर वाले दूध से ना इसको गूंथना है, लेकिन एक साथ दूध मत डालिएगा। अच्छा, मैं यहाँ पे आपसे एक क्षमा चाहूँगी, मेरा गला ख़राब है और रेसिपी बनाते वक्त कोई तकलीफ़ नहीं हुई, लेकिन अगर बोलने से मेरे कुछ भी थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो रही है तो मुझे माफ़ कीजिएगा। आज के लिए आपकी नलिनी को ऐसे ही सहयोग कीजिए। ये देखिए मैंने दो टेबल स्पून ही डाला तो ये इकट्ठा हो गया। अब इसमें ना मैं दो टेबल स्पून डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से जहाँ स्वाद अच्छा आएगा, साथ में बाइंडिंग बहुत अच्छी होगी। टोटल तीन टेबल स्पून दूध में ही ये सारा अच्छे से डो तैयार हो गया। बस इसको साइड रख करके इसकी फटाफट स्टफिंग बना लेंगे। इसके लिए ना मैंने गुलकंद लिया है। मार्केट में गुलकंद इजीली अवेलेबल है और पता है ये फ्लेवर मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है। इस गुलकंद में मैं डालूंगी नारियल का भूरा, जिसे डेसिकेटेड कोकोनट भी बोलते हैं, और साथ ही डालूंगी कुछ ड्राई फ्रूट का चूरा। मैंने ये हाल ही में ड्राई फ्रूट कटर मंगाया है यार, ये बहुत ही अच्छा है, बड़ा सस्ता भी है, शायद डेढ़ सौ दो सौ रुपये का है। और इसके अंदर देखिए मैं काजू डालूंगी, बादाम डालूंगी और पिस्ता डालूंगी और बस ऊपर का ऐसे ढक्कन डाला और इस तरीके से ना आपको गोल गोल घुमाना है और बड़ा ही मस्त फ्लेक्स निकल के आ जाते हैं। इसे ना मिठाई वगैरह बहुत सुंदर लगती है, ऊपर से डेकोरेट करने में मज़ा आता है। कभी खीर वीर बनाओ ना यार तो फटाफट बहुत जल्दी देखो इतना सारा मैंने इसके फ्लेक्स तैयार कर लिए हैं। और यही चीज़ मैं पहले मार्केट से लाती थी या हाथ से चॉप करती थी ना तो बड़ा टाइम लगता था और मार्केट वाला तो बहुत महंगा भी पड़ता है। मैंने टू टेबल स्पून भर के वो ड्राई फ्रूट जो अभी काटा था उसको डाला, वन टीस्पून डाला यहाँ पे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर आप दो में भी डाल सकते हैं। और इलायची डालने के बाद यहाँ पे ये स्टफिंग रेडी हो जाती है। अगर आपको बाइंडिंग थोड़ी ज़्यादा चाहिए तो इसके अंदर गुलकंद बढ़ा दीजिए।
मोदक बनाने के लिए मेरे पास ये पहले से ही दो सांचे थे और ये मार्केट में भी मिल जाते हैं, ऑनलाइन भी मिल जाते हैं। मार्केट में आपको शायद ये बर्तन वाली दुकान में मिलेंगे। अगर आपने कभी इसे यूज़ नहीं किया है तो इस बात का ध्यान रखिएगा, यूज़ करने से पहले इसे घी से ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं मोदक बहुत ही सुंदर निकले, इसके डिज़ाइन अच्छे से निकले, तो हर बार मोदक डालने के बाद हल्का सा घी से ग्रीस कर दीजिए। तो सबसे पहले हम छोटे वाले बना लेंगे और जो काजू का डो है थोड़ा सा इसके अंदर डालेंगे और उंगलियों की हेल्प से ये जो वॉल होते हैं ना मोदक के, उसके अंदर प्रेस कीजिए और बीच में कैविटी क्रिएट कीजिए और जो ये होल बन जाएगा इसके अंदर स्टफिंग भर भर के डालिए। मैं यहाँ पे पूरा वन टीस्पून डाली हूँ और थोड़ा सा आटा और मैं लूँगी काजू वाला और पीछे इस तरीके से लगाते हुए थोड़ा सा दबा देंगे। बस जी, अब आप इसे आराम से खोलिए एंड लुक एट दिस, हमारा केसरिया दो फ्लेवर का मोदक रेडी है। अब आप दो तरीके से इसको सजा सकते हैं। एक तो ये ड्राई फ्रूट का जो चूरा अभी हमने बनाया था उस पर ये हल्के हाथों से रोल कर दीजिए। अब हम बड़ा वाला भी बना लेते हैं। बड़े वाले को भी हमने ग्रीस किया था, फिर काजू वाला डो इसके अंदर रखेंगे और फिंगर की हेल्प से वॉल की तरफ इसको चिपकाएंगे और बीच में कैविटी क्रिएट करेंगे। बड़े वाले सांचे से बड़े-बड़े मोदक बनते हैं और ये देखिए मैं यहाँ भर के टू टीस्पून स्टफिंग डालूंगी और ज़रूरत पड़ा तो थोड़ा सा और। इसके बाद ठीक वैसे ही जो ये काजू का थोड़ा सा आटा है इसको पीछे से लगाएंगे, सील करेंगे ताकि ये स्टफिंग ना निकले। तो देखा ना ये कितना आसान है। आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइए ताकि अगले वीडियो में मैं आपका धन्यवाद कर पाऊँ। आज कुछ भी करने की प्रेरणा मिलती है तो वो सिर्फ आप वजह हैं। आप ही मेरे पोस्ट पे जो लाइक शेयर कमेंट करते हैं ना, उसकी वजह से मैं आगे बढ़ती हूँ और आपके पास मैं मेहनत से रोज़ नई नई रेसिपीज़ लेके आ पाती हूँ। ये देखिए एक मोदक बड़ा वाला भी बन गया, इसको भी हल्के हाथों से मैं रोल कर दूंगी। कितना सुंदर दिख रहा है ना। लेकिन अभी एक काम मैं और करूंगी जिसकी वजह से ये मोदक बिल्कुल बाजार वाले लगेंगे। मेरे पास ये चांदी का वरक रखा था ना, इसको भी हल्का सा टच दे दूंगी इसके ऊपर। ओ भाई कितने खूबसूरत लग रहे हैं, है ना। आज ये वीडियो शूट करते वक्त इतनी खुशी मिल रही है, मैं आपको बता नहीं सकती। बहुत ही अच्छा सा अनुभव हो रहा है। मोदक जहाँ इतने सुंदर और मैंने भाव से बनाए हैं जिसको खा के सबको बड़ा मज़ा आया। और पता है बप्पा को भोग लगाने के बाद सबसे पहले मैंने किसको खिलाया? ये है मेरे हाउस हेल्प की बेटी और ये मेरे पास शाम को पढ़ने आती है। जब मेरे पास थोड़ा सा समय बचता है ना तो मैं इसको थोड़ा सा पढ़ा देती हूँ ताकि ये आगे बढ़े और ये भी अपने पेरेंट्स का नाम ऊंचा करे। तो सबसे पहले मैं ये काजू और गुलकंद वाला मोदक मैं इसको खिलाती हूँ। चेहरे के एक्सप्रेशन देखिए, इसको अच्छा लगा और हमने साथ में बोला गणपति बप्पा मोरया। तो एक बार आप भी बना के ट्राई करो। एंजॉय। नमस्ते।